Hello traders, welcome to CPR trading YouTube channel. I hope सब अच्छे होंगे। आज का जो मार्केट में मूव आया वो मूव हम लोग कैसे कैप्चर कर सकते थे, बहुत लोगों से मिस हुआ और अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा कि वो न्यूज़ की वजह से मार्केट थोड़ा ट्रेंडिंग हुआ, लेकिन फिर भी उस मूव को अगर आप पकड़ना चाहते हैं, हमने भी उस मूव को मिस किया, हमने पहले वाला मूव को कैप्चर नहीं कर पाया। सेकंड वाला मूव मैंने लाइव स्ट्रीम में बताया था, आप यूट्यूब पे जाके चेक कर सकते हो। उसके बाद मार्केट अच्छा खासा हमें मोमेंटम दिखाया। तो वैसा मूव को हम लोग कैसे पकड़ सकते हैं और सिंपल CPR को यूज़ करके, साथ में मैं दिखाऊंगा कि एडवांस CPR जो मैं लगाता हूँ, जो मेरा अपना इंडिकेटर है, वो कैसे मार्केट में वर्क करता है और क्या एडवांस CPR में कुछ अलग है या फिर नॉर्मली कुछ है, सब कुछ के ऊपर इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि लोग जो इस पर ट्रेड करते हैं सबसे ज़्यादा वो क्या है CPR में, वो है नैरो CPR. लेकिन आपको पता है रोज़ रोज़ आपको नैरो CPR नहीं मिलेगा। नैरो CPR का मतलब क्या होता है, ये जो आपको ब्लू लाइन दिख रहा है ये बहुत नैरो होगा। जैसे यहाँ पे आपको तीन लाइन दिख रहा है, ये क्या है, थोड़ा वाइड है, लेकिन प्रीवियस डे थोड़ा नैरो है। अब इसमें भी क्या होता है कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन क्या होता है कि नैरो CPR तो होगा, लेकिन CPR से R one previous day high and CPR से S one previous day low के बीच में डिस्टेंस जो होगा वो लेस होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे डिस्टेंस क्या है, यहाँ पे डिस्टेंस हाई है। जिस दिन डिस्टेंस लेस होगा उस दिन माना जाता है कि मार्केट में ट्रेंडिंग मूव एक आ सकता है। ठीक है, फर्स्ट कंसेप्ट ये होता है। अब क्या हुआ कि अगर नैरो CPR यहाँ पे था, अब लोगों को क्या लगा कि मार्केट ट्रेंडिंग होगा, लेकिन मार्केट क्या किया, एक रेंज में मार्केट यहाँ पे बंद हो जाता है, कुछ मार्केट ट्रेंड नहीं किया। अब जब मार्केट यहाँ से यहाँ तक रेंज बनाया तो अगले दिन का CPR कैसा बना, अगले दिन का अगर आप CPR देखोगे तो यहाँ पे R one previous day high, यहाँ पे CPR और यहाँ पे S one previous day low, मतलब कि यहाँ पे डिस्टेंस काफ़ी कम है मूव करने के लिए, लेकिन CPR क्या है, ये वाइड है, इसलिए मार्केट में यहाँ पे ज़्यादा तेज मोमेंटम नहीं आया। नेक्स्ट देखते हैं, इस दिन मार्केट क्या किया, साइडवे मोमेंटम किया, तो अगले दिन मार्केट क्या बना, नैरो CPR. रेंज क्या है यहाँ का, रेंज यहाँ पे स्मॉल है, मतलब इस दिन मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता है। अब मार्केट क्या हुआ, गैप डाउन ओपनिंग हुआ। गैप डाउन ओपनिंग होते ही मार्केट क्या किया, फर्स्ट कैंडल डोजी बनाया, मतलब इतना दूर में आपको कोई ट्रेड मार्केट दिया नहीं। जब मार्केट यहाँ पे ब्रेकडाउन किया डेलो को, उसके बाद आप देखो पूरे दिन मार्केट ट्रेंडिंग रहा और कितना बड़ा मोमेंटम मार्केट में आया है। ये कैसे हुआ, सिंपल नैरो CPR से। तो क्या हमारा जो इंडिकेटर है वो इंडिकेटर भी ऐसे मार्केट में वर्क करता है या फिर नहीं करता है, वो देखते हैं। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो कितना अच्छा हमें मोमेंटम ये दिखाया है मार्केट में, यहाँ से और ऊपर से ये बता रहा है रेड जोन है, मतलब कि मार्केट सेलिंग में है, इधर मार्केट सेलिंग में है, इधर मार्केट सेलिंग में है, सब कुछ हमें यहाँ पे बता रहा है। साथ में अगर आप बोलिंजर बैंड यूज़ करना जानते हो तो आपने अगर बोलिंजर बैंड यूज़ किया होगा तो आपको पता चलेगा कि बोलिंजर बैंड में जब भी रेंज कॉम्प्रेस होता है ना तो बहुत बड़ा मोमेंटम आने का चांस होता है। जैसे आप देखो कि यहाँ पे एक रेंज बना हुआ मार्केट का, इस रेंज में मार्केट मोमेंटम करता है। ये रेंज क्या होता है, गैप डाउन होता है, ये रेंज ब्रेकआउट होता है, फिर मार्केट पूरा दिन मोमेंटम करता है। आप जब भी देखोगे बोलिंजर बैंड में कुछ ऐसा रेंज बना हुआ है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अगले दिन गैप अप गैप डाउन होगा और बहुत बड़ा मोमेंटम उसी डायरेक्शन में मार्केट कर सकता है, आपको दिखा सकता है। तो ये भी एक अच्छा प्रेडिक्शन का चीज़ है, आप उससे भी प्रेडिक्ट कर सकते हो मार्केट को। अब इस दिन ट्रेंडिंग हो गया। अब नेक्स्ट डे अगर आप देखोगे, नेक्स्ट डे तो CPR यहाँ पे, आर वन प्रीवियस है यहाँ पे, एस वन प्रीवियस यहाँ पे, फिर भी मार्केट ट्रेंडिंग हुआ। क्यों? क्योंकि एक बार मार्केट जब ट्रेंडिंग हो चुका है तो अब क्या पैटर्न ये बना चुका है, मार्केट का फर्स्ट हाई यहाँ मैं मानता हूँ, सेकेंड हाई यहाँ, थर्ड हाई यहाँ, मतलब मार्केट नेगेटिव है। फिर से मार्केट नीचे से ऊपर जाएगा, ये हाई बना, उससे नीचे ये हाई बना, मतलब मार्केट नेगेटिव है। फिर ऊपर क्या ये हाई बना है, मतलब मार्केट इससे नीचे ही है, मतलब मार्केट नेगेटिव है। इसी, इसी तरह से मार्केट जब तक लास्ट स्विंग को क्रॉस नहीं करेगा मार्केट नेगेटिव रहेगा और इसको आप लोग कैप्चर कर सकते हो। मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आज का मूव जो आया उसके ऊपर अब मैं चलता हूँ और आज का मूव जो आया उसे आप कैसे कैप्चर कर सकते थे। देखिए आज इतना बड़ा मूव आया, उससे पहले आपके पास एक CPR था जो कि नैरो था, ठीक है। उसके बावजूद मार्केट क्या किया, एक रेंज में वर्क किया। पूरे दिन मार्केट एक रेंज में वर्क करता है और इतने दूर में मार्केट बंद हो जाता है। अगर आप रेंज को अगर मेज़र करना चाहोगे तो आप यहाँ देख सकते हो CPR से लेकर यहाँ तक अगर आप देखोगे तो एक सौ डेढ़ सौ पॉइंट का रेंज में मार्केट क्लोज करता है, ठीक है। एक डेढ़ सौ का रेंज में मार्केट यहाँ पे क्लोज करता है। और हमारा जो लेवल था, अगर मैं आपको लेवल दिखाऊं, CPR अभी हटा देता हूँ, लेवल दिखाऊं तो लेवल मैं यहाँ पे ड्रॉ करके रखा था, एग्जैक्ट कैसे काम करता है आप देखो, लाइव स्ट्रीम में सेम लेवल में बताया था। हमारा लेवल क्या था कि ये ब्रेक होगा मैं पुट बाय करूँगा, ये ब्रेक होगा मैं कॉल बाय करूँगा, ठीक है। और ये हमारा क्या है, previous week high R one green zone. और ये क्या है हमारा, हमारा ये अगर आप देखोगे 15 मिनट टाइम फ्रेम में तो आप यहाँ देख सकते हो market support, resistance, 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 फिर से यहाँ रेसिस्टेंस लिया, जैसे ब्रेक किया मार्केट वन साइड मोमेंटम। और मैं क्या बताया था कहाँ तक मार्केट जा सकता है, यहाँ अगर ब्रेक करेगा तो मार्केट 44,500 तक जा सकता है और मार्केट वहीं पे क्लोज किया, ठीक है, मार्केट वहीं पे क्लोज करता है फाइनल जाके। तो ये सारा लेवल होता है। अगर आपको भी हमारे टेलीग्राम के साथ ज्वाइन करना, आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। हमने ये पहला ट्रेड लिया था, यहाँ पे छोटा सा प्रॉफिट हुआ था। फिर कॉल का ट्रेड मैंने मार्केट जब टाइम पास कर रहा था तो मैं बता दिया था कि मार्केट जब उसके ऊपर निकलेगा हमारे लेवल के ऊपर, वहाँ पे आप सी बाई कर सकते हो। तो ये अगर आप देखोगे तो वन साइड मोमेंटम यहाँ से गया है। और इसके बाद भी अगर आप देखोगे तो ये तो मार्केट यहाँ तक मोमेंटम किया था।
और हमारा टारगेट कहाँ तक था, यहाँ तक। तो मार्केट यहाँ तक पूरा टारगेट दिया है इस जोन के ऊपर क्रॉस करने के बाद। तो यही लेवल हमारा था और एकदम परफेक्ट आज वर्क किया है। अब चलिए फिर से मैं सारा लेवल को हटा देता हूँ, फिर से मैं आ जाता हूँ CPR के ऊपर। अब यहाँ आप देखो, जो मैं बात बता रहा था आपको कि इस दिन जब मार्केट में नैरो CPR था उसके बावजूद मार्केट यहाँ ट्रेंडिंग नहीं हुआ, तो क्या होगा, नेक्स्ट डे हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट ट्रेंडिंग होगा। अब कहाँ पे ट्रेंडिंग होगा, प्रीवियस डे हाई के ऊपर और करंट डे हाई के ऊपर। और आज previous day high current day high दोनों सेम था। और कहाँ पे ट्रेंडिंग हो सकता है, प्रीवियस डे लो के नीचे और करंट डे लो के नीचे। तो यहाँ भी कहीं ना कहीं आज प्रीवियस डे लो और करंट डे लो दोनों कहीं ना कहीं सिमिलर था। तो या तो इसके नीचे पुट अच्छा चलता या तो इसके ऊपर कॉल अच्छा चलता, बस यही सिनारियो था मार्केट का। तो आज मार्केट बहुत देर टाइम पास किया, टाइम पास करते करते यहाँ पे कहीं ना कहीं एक डब्लू पैटर्न टाइप बनाया, उसके बाद मार्केट इसे ब्रेक किया। हमारा भी होता है मार्केट इधर से नीचे आएगा एक बार, लेकिन मार्केट में इतना ज़्यादा बाइंग यहाँ पे आया कि मार्केट यहाँ से फिर एन पैटर्न बनाकर ऊपर चला गया, एक बार भी यहाँ से नीचे नहीं आया। तो ये सब मूव आप कैप्चर कर सकते हो CPR से। अगर हमारा इंडिकेटर आप यहाँ पे यूज़ करते हैं तो कैसा बेनिफिट होता है आप देखो, यहीं पे मार्केट में आपको ट्रेंड मिल चुका, ठीक है। जहाँ पे मार्केट में मोमेंटम आया वहीं पे आपको ट्रेड मिला है। पूरा दिन मार्केट आपको बुलिश मोमेंटम में ये रखा है, तो इसमें आप प्रॉफिट अच्छे से बुक कर सकते थे। बाकी अगर आप बोलिंजर बैंड यूज़ करोगे तो बोलिंजर बैंड में जो मैं आपको बता रहा था कि यहाँ अगर आप देखोगे तो लेवल यहाँ पे क्या हुआ, कंप्रेस हुआ, यहाँ पे कंप्रेस हुआ मार्केट। कंप्रेस होने के बाद क्या किया, फेक डाउन, फेक आउट दिया यहाँ पे, फेक ब्रेकडाउन दिया यहाँ पे। फेक ब्रेकडाउन देने के बाद लोग क्या किए, यहाँ पे पुट बाय किए, मार्केट नीचे गया नहीं और मार्केट यहाँ ट्रैप करके सबका स्टॉप लॉस मैक्सिमम यहाँ तक कैंडल के हाई तक यहाँ ब्रेक किया, रिटेस्ट किया मार्केट और यहाँ से वन साइड ऊपर चला गया। तो ये सारा मूव आप सिंपल CPR से पकड़ सकते हो, बस आपको कुछ लेवल्स पता होना चाहिए और कुछ पैटर्न्स पता होना चाहिए, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.